ये मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट के ऊपर JEE advance 2024 का क्वेश्चन है। इसमें कॉयल है जिसमें करंट I flow करता है। कॉयल में सिंगल टर्न का कॉयल माना है हमने। इसके टेंजेंट से ये दो वायर जो है जो कॉयल से कनेक्टेड हैं, एक इधर आ रहा है एक इधर आ रहा है। इनके थ्रू हम करंट पास कर सकते हैं। किसी भी टाइम पे हमने सपोज कॉयल में करंट I पास किया और हम इस तरह से देख रहे हैं, अगर टॉप से देखें तो ऐसे हमें बेसिकली एंगल निकालना है कितने एंगल से ये कॉयल वर्टिकल प्लेन में रोटेट होगा। इसके अबाउट ये सपोज ए बी है, ए बी के अबाउट ये रोटेट करेगा, इधर रोटेट करेगा कि उधर रोटेट करेगा डिपेंड करेगा करंट का डायरेक्शन क्या है। सपोज़ हमने करंट का डायरेक्शन ये लिया है, तो अगर हम इसको देखेंगे यहाँ से अगर देखेंगे, अब मैं इसका जो है ऐसा व्यू देखा, अब ज़रा मैं साइड व्यू देखता हूँ इसका, या थ्री डायमेंशनल व्यू देख लेते हैं। तो इसमें जो कॉयल है ऐसे, ये जो कॉयल है इसमें करंट जा रहा है ऐसे, और ये है इसका सेंटर, तो मैग्नेटिक फील्ड जाएगा ऐसे, ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा ना। कॉयल अगर मैं यहाँ से, मैं पीछे से देख रहा हूँ, इस साइड से देख रहा हूँ, तो मैग्नेटिक फील्ड होगा इनटू the plane. लेकिन मैग्नेटिक मोमेंट क्या होगा? मैग्नेटिक मोमेंट होगा आई इंटू ए, वो भी उसी डायरेक्शन में होगा। जब कॉयल के थ्रू करंट जाता है जो उसका मैग्नेटिक मोमेंट है वो होगा आई इंटू ए, और वो होगा इस डायरेक्शन में into the plane. Suppose magnetic field ऊपर जा रहा है तो ये तो हो गया हमारा म्यू जो हमारा मैग्नेटिक मोमेंट है, और ये हमारा हो गया मैग्नेटिक फील्ड। तो हमें टॉर्क लगेगा। अभी मैंने परपेंडिकुलर माना हुआ है, लेकिन सपोज ये कोई एंगल है, कोई एंगल उसने ले लिया, इस कॉयल ने ये एंगल ले लिया, और ये एंगल अभी थीटा है। फाइनली किसी के एंगल पे होगा ना, हॉरिजॉन्टल में जब होगा तो मैक्सिमम टॉर्क लगेगा, लेकिन वो मोशन स्टार्ट करेगा तो एक जगह इक्विलिब्रियम पे आएगा। तो कायदे में तो एक्चुअली इसको ऑसिलेट करना चाहिए, हम डिस्टर्ब करेंगे तो, पर हमें इक्विलिब्रियम पोजीशन निकालना है। सो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे जो टॉर्क लगेगा इस कॉयल पे वो होगा B into mu into sine theta, B cross mu होता है ना। तो इस वाली सिचुएशन में जो हमारा मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है और हमारा मैग्नेटिक मोमेंट ऐसे है। सो ये अगर हम माने मैग्नेटिक म्यू क्रॉस बी होता है ना, torque is mu cross B. So cross product में ये पहले लिखा है म्यू, तो जिसको पहले लिखते हैं वो ये होता है म्यू और बी, बी ऊपर को जा रहा है। सो टॉर्क हमारा कैसे लग रहा है इस डायरेक्शन में, टॉर्क का डायरेक्शन होगा ऐसे।
ऐसे देखिए ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये हाथ ऐसे घूमेगा नहीं ना, मैग्नेटिक फील्ड है। अगर ऐसे ले लेते सपोज़ इनिशियल पोजीशन में मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, ये म्यू ऐसे है, सो मैग्नेटिक फील्ड तो म्यू, तो टॉर्क हमारा जा रहा है अंदर को ऐसे। तो जब ये टॉर्क का डायरेक्शन है तो रोटेट कैसे करेगा, ऐसे इस तरफ घूमेगा, ऊपर की तरफ घूमेगा। तो साइड से अगर हम देख रहे हैं तो ये सपोज़ ऐसे रोटेट कर गया। अब मैं इस साइड से अगर देख रहा हूँ, इधर को घूमा ना, मैं इस साइड से देख रहा हूँ, इधर को घूमा, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, आप कोई भी डायरेक्शन ले लीजिए। थीटा ये घूमा और ये इस कॉयल का मैं साइड व्यू देख रहा हूँ, ये कॉयल का प्लेन मुझे दिख रहा है, ऐसे प्लेन के थ्रू एक प्लेन पास हो रहा है और इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट था वो इस प्लेन के परपेंडिकुलर था और मैग्नेटिक फील्ड ऐसे था और मैग्नेटिक मोमेंट ये है, ये म्यू था और ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है, ये है मेरा B zero. So this angle is how much, this is theta, so this is pi by two minus theta. तो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस पोजीशन में इसमें जो टॉर्क लग रहा है वो है mu into B into cos theta, sine pi by two minus theta is cos theta. अब ये तो टॉर्क लग रहा है, ये टॉर्क इसमें ऐसे इसको ऐसे घुमा रहा है ना, हमने देखा इसको इधर को घुमा रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड इसको बैलेंस करेगा, ग्रेविटी एम जी ऐसे लग रहा है, इसको टॉर्क अपोजिट डायरेक्शन में देगा, यह है R sine theta. So mu is how much, pi r square is the area, I into B cos theta is M G into R into sine theta. So tan theta is equal to R R pi R I B upon M G. Pi R, calculation देख लीजिए, pi R I B upon M G R cancel. So ये tan थीटा का वैल्यू होगा। ये तो रिलेटिवली इजी ही था।